नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे RRB NTPC और आरआरबी ग्रुप डी के रिगार्डिंग कब तक फॉर्म आ सकते हैं, कैसे प्रिपरेशन करनी है, क्या क्या सिलेबस होता है, किस तरीके से आप लोगों को आगे तैयारी करनी है और क्या इसका सेफ स्कोर रहता है। ठीक है दोस्तों, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं, पहले हम बात करेंगे एनटीपीसी की, फिर बात करेंगे ग्रुप डी की। तो देखिए दोस्तों, RRB NTPC इसके फॉर्म इस बार जो है दो बार आएंगे। ठीक है, पहले इसके जो फॉर्म आए थे वो एक ही बार आए थे, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन बेस पर दोनों पर। अब की बार ग्रेजुएशन बेस पर पहले आएंगे, फिर उसके बाद ट्वेल्थ बेस पर आएंगे, जो कि आपकी सीनियर पोस्टें होती हैं वो ग्रेजुएशन लेवल पर होती हैं और जो जूनियर पोस्टें होती हैं वो आपकी ट्वेल्थ लेवल पर होती हैं। तो इसमें आपकी जैसे जूनियर अकाउंटेंट की पोस्ट होगी, टिकट क्लर्क की पोस्ट होगी और गुड्स गार्ड की, स्टेशन मास्टर की, ये सब जो कि गुड्स गार्ड हैंडीकैप और स्टेशन मास्टर में हैंडीकैप लोगों को इंक्लूड नहीं किया जाएगा। अब बात करें, इसमें काफ़ी लोगों के थोड़े से डाउट रहते हैं कि कौन सी कैटेगरी को लिया जाएगा, one leg, both leg, one arm, both arm. तो देखिए सब, लगभग सभी कैटेगरी इसमें इंक्लूड होंगी, ऐसा कुछ नहीं है। और टाइपिंग एग्जाम्पशन मिल जाएंगी, कुछ पोस्टों पर टाइपिंग होगी तो उन टाइपिंग में एग्जाम्पशन मिल जाएगी जिन लोगों को टाइपिंग नहीं हो सकती। ऐसा नहीं है, देखिए दो चीज़ें होती हैं टाइपिंग की, ठीक है दोस्तों, वो क्या है दो चीज़ें, अगर हम उनकी बात करें, एक तो ये है कि दोस्तों आपसे टाइपिंग हो ही नहीं सकती, ठीक है, यानी कि आप प्रॉपरली बिल्कुल टाइपिंग कर ही नहीं सकते, आप ऐसे पर्सन हो यानी कि आपकी फिंगर नहीं है। एक ऐसा है कि टाइपिंग तो आप कर सकते हैं और आप जानबूझ करके कह रहे हैं कि मुझसे टाइपिंग नहीं होगी, ये नहीं होगा, और आप एग्जाम्पशन ले लेते हैं, तो ऐसे लोगों को फिर बाहर कर दिया जाता है, ऐसे लोगों को एग्जाम्पशन नहीं मिलती। ठीक है दोस्तों, तो टाइपिंग एग्जाम्पशन आप लोगों को मिलेगी अगर आपके प्रॉपर दिक्कत है तो। दूसरी बात, अगर हम इसकी सिलेबस की बात करें तो इसमें आपका एक तो सी बी टी वन होगा और सिलेबस जो आएगा वो मैथ होगा, रीजनिंग होगी, ठीक है, रीजनिंग होगी इसमें और जीके होगी। ना कोई हिंदी आती है इसमें, ना इंग्लिश आती है, ये चीज़ें इसमें नहीं आती हैं। ये सिर्फ इसमें तीन ही सब्जेक्ट्स आपसे आएंगे और जीके होगी, मैथ और रीजनिंग होगी। ऐसे ही फिर सी बी टी टू होगा, उसमें भी सेम यही पैटर्न रहेगा, ऐसे ही क्वेश्चन रहेंगे। क्वेश्चनों का लेवल अप हो सकता है थोड़ा बहुत और नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा हो जाएंगे, इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर हम बात करें इसके सेफ स्कोर की सी बी टी वन की, दोस्तों पहले सी बी टी वन जो होगा वो सौ नंबर का होगा, उसमें डिपेंड करेगा जोन वाइज कि कैटेगरी। एक तो आपकी यही है कि चार कैटेगरीज हैं हैंडीकैप कैटेगरी में भी, O H, V I, H H और एम डी। आपकी कौन सी कैटेगरी है इसे ये भी मेंशन आपको करना पड़ेगा उसमें, तो इस पर भी डिपेंड करेगा कि आपकी कैटेगरी जो कि एम डी और एच एच की काफ़ी कम कट ऑफ जाएगी। ठीक है, ओ एच कैटेगरी में भी काफ़ी जगह देखिए कुछ जोन ऐसे हो थे पिछली बार में जो काफ़ी कम कट ऑफ गई थी, जो अगर हम सी बी टी वन की बात करें तो लगभग चालीस से लगा करके सत्तर नंबर तक कट ऑफ गई थी दोस्तों सी बी टी वन की। और अलग अलग उसकी जैसे ट्वेल्थ ट्वेल्थ बेस की कट ऑफ अलग थी, ग्रेजुएशन बेस की कट ऑफ अलग थी, तो इस तरीके से अलग अलग पोस्टों की कट ऑफ अलग अलग थी। तो फिर मैं बता रहा हूँ आपको, एक रफली आइडिया दे रहा हूँ, चालीस से सत्तर वो कैसे थी, क्यों थी चालीस से सत्तर। जैसे गुवाहाटी जोन था, तिरुवनंतपुरम जोन था, चेन्नई जोन था, बिलासपुर जोन था, तो इस तरीके के जोन में काफ़ी कम कट ऑफ गई थी। और जैसे बेंगलोर जोन था आपका, और आपका जो जोन था इलाहाबाद जोन था, चंडीगढ़ जोन था, ये कुछ हायर जोन थे, इनमें लगभग साठ के सत्तर तो खैर सत्तर नहीं गई थी, सत्तर से कम ही गई थी पहले तो। बाद में दोबारा रिवाइज हुआ था रिजल्ट, वो एनटीपीसी जिन दो लोगों ने दो हज़ार उन्नीस में भरा था फॉर्म, उनको पता होगा कटौतियाँ आपकी लगभग पचास नंबर तक चली गई थी और यहाँ कटौतियाँ थोड़ी सी घट करके तीस नंबर तक हो चुकी थी। ठीक है दोस्तों, और अगर हम बात करें सी बी टी टू की, तो एक सेफ स्कोर आपको मैं आइडिया दूं, कुछ जोन को छोड़ करके लगभग सभी जोन में साठ से सत्तर नंबर एक सौ बीस में से, एक सौ बीस में से साठ में से सत्तर नंबर तक कट ऑफ गई थी। ठीक है दोस्तों, इस बार भी आपके लगभग नंबर ऑफ वैकेंसीज पर डिपेंड करेगा, फिर आपकी जोन पर डिपेंड करेगा, तो काफ़ी चीज़ें होती हैं जो कि बाद में ही पता चलेंगी जब फॉर्म आएंगे, किस जोन में कितनी वैकेंसीज आएंगी, किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज आएंगी। ठीक है दोस्तों, तो ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं और काफ़ी लोग पहले से ही इसकी प्रिपरेशन में रहते हैं, इसकी उम्मीद लेकर के रहते हैं कि रेलवे में जॉब होगी। और हैंडीकैप को पहले से ही एक ट्रेंड चला हुआ है कि सबसे ज़्यादा जो नौकरी मिलती है वो रेलवे में दी जाती है। रेलवे में एक और फ़ायदा है, अगर आपको इसमें सीट बेकार नहीं होती लगातार, इसमें रिजर्व कैटेगरीज या कोई भी कैटेगरी हो उनके लिए अगर कोई मेडिकल में या फिर किसी तरीके से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर हो जाता है तो अगले नेक्स्ट जो पर्सन होता है उसको बुला लिया जाता है। जैसे एसएससी करता है कि एक बार जितने सेलेक्ट कर लिए उनमें से चाहे सीटें खाली छोड़नी हो, ऐसे बैंक करता है। बैंक में वेटिंग लिस्ट तो आती है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा अलग क्वालिफाइंग नेचर वगैरह क्राइटेरिया होता है, जैसा कि रेलवे में नहीं होता। अगर हम बात करें रेलवे ग्रुप डी की, तो रेलवे ग्रुप डी में भी काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स सेलेक्ट हुए थे हैंडीकैप कैटेगरी में। रेलवे ग्रुप डी में तो आपका सी बी टी वन ही होगा, बस सी बी टी वन होगा, और फिजिकल है इसमें नहीं होता। जैसे वो रेस वगैरह होती है तो पी डब्ल्यू डी सारे कैंडिडेट का एग्जाम्प्ट होता है, कोई आपको इसमें कुछ नहीं बनवाना पड़ता किसी तरीके का सर्टिफिकेट वगैरह, जैसे टाइपिंग एग्जाम्पशन का सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता है, कुछ नहीं, अपने आप गवर्नमेंट आपको कह देती है कि आपका एग्जाम्प्ट है, फिजिकल आपको नहीं देना। और इसमें जो आता है मैथ आएगा, रीजनिंग आएगी और साइंस आएगा। साइंस इसमें अलग से मेंशन होता है, जीके आएगी, जीके तो इसमें पाँच दस नंबर की आती है। तो ये तीन चीज़ें होती हैं, ज़्यादा इसमें फोकस आपको करना है, मैथ, रीजनिंग और साइंस। इसमें भी अलग अलग कट ऑफ गई थी दोस्तों। अगर हम बात करें इसमें सौ नंबर में से कट ऑफ गई थी हैंडीकैप कैटेगरी की।
वो अलग अलग कट ऑफ थी अलग अलग जोन की अलग अलग कट ऑफ थी। नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ पर डिपेंड करता था, जोन पे के ऊपर डिपेंड किया था। काफ़ी इसमें भी फिर बाद में काफ़ी घटी थी क्योंकि इसमें काफ़ी लोगों को मेडिकल में अनफिट कर दिया गया था हैंडीकैप कैटेगरी में, जो बोथ लेग वगैरह, वन हैंड वगैरह थे। तो अगर हम इसकी एक कट ऑफ की बात करें रेंज की, तो लगभग आपको वहीं चालीस से लगा करके साठ नंबर तक कट ऑफ रही थी जोन वाइज। ठीक है, तो इसी तरीके से उम्मीद है आगे भी कट ऑफ का जो भी होगा वो हम बताएंगे आप लोगों को। अभी तो आपको कट ऑफ ना देख करके अभी अपना सिलेबस देखना है, वैकेंसीज देखनी है, किस तरीके से वैकेंसीज। और वैकेंसीज की बात करें तो एनटीपीसी अक्टूबर तक आ जाएंगी और ग्रुप डी लगभग दिसंबर तक आपके सामने होगी। ठीक है दोस्तों, ये आपका अक्टूबर तक चांस है पूरे पूरे कि एनटीपीसी की नोटिफिकेशन आने के पूरे चांस हैं ग्रेजुएशन वाले के। ठीक है, और दिसंबर लास्ट तक जो है आपका ग्रुप डी के चांसेस हैं कि आपका ग्रुप डी का नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक है, बाकी इन्फॉर्मेशन जो भी होगी हैंडीकैप कैटेगरी से इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।